जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z LEARNING GURU JI platform में। तो जैसा कि आप लोग को पता है कि हम लोग डेली PRACTICE SET सुबह में कर रहे हैं। कितने प्रश्नों को प्रैक्टिस करें तो 100 प्रश्नों को जो है डेली हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो ये जित ये जितनी सारी क्लासेस सुबह में हो रही है वह आपके लिए अति आवश्यक है। बिहार शिक्षक भर्ती के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इस क्लास को जरूर देखिए और जितना हो सके शेयर करने में जरूर मदद कीजिए और क्लास को जो है पूरा देखने का प्रयास कीजिए, जिससे आप लोग का प्रश्न जो है छूट ना पाए। ओके, तो हम लोग पीछे के लेक्चर में चार सौ सैंतालीस तक प्रश्नों को किए थे, आज उसके आगे जो है हम लोग प्रश्नों को करेंगे। तो आइए हम लोग अपने प्रश्नों को स्टार्ट करते हैं। ओके, और रही बात की दोस्तों दोपहर में भी आप लोग की क्लास हो रही है, वह जो हो रही है इतिहास से रिलेटेड क्लास हो रही है, जिसमें इतिहास से रिलेटेड तो क्लास हो रही है, उसमें जो प्रश्न मिल रहे हैं आप लोग को वह प्रश्न जो मिल रहे हैं एनसीईआरटी प्लस एससीईआरटी के प्रश्न मिल रहे हैं। तो वो क्लास जो है वो भी क्लास को आप लोग जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास वो भी हो रही है। ओके, तो आइए हम लोग अपने प्रश्न पे आते हैं 448 प्रश्न पे। यहाँ पे जो फोर्टी, फोर हंड्रेड फोर्टी एट ये जो प्रश्न है कि पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किससे बना हुआ था, किस चीज से बना हुआ था। तो यहाँ पे बात करें तो राइट आंसर यहाँ पे सी जो होगा ये बिल्कुल सही होगा, लकड़ी का बना हुआ था। किसका बना हुआ था? तो लकड़ी का बना हुआ था चंद्रगुप्त गुप्त का महल। ओके, अगले विकल्प को देखिए, अगले नंबर प्रश्न को देखते हैं चार सौ उनचास प्रश्न को। यहाँ पे जो चार सौ उनचास प्रश्न है कि हिंसों की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर उस समय कौन सा था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है ये दोस्तों। हिंसों की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर कौन सा था? तो उस नगर का जो नाम है वाराणसी। राइट आंसर यहाँ पे जो ए होगा ये बिल्कुल सही होगा। ओके, जरूर आप लोग याद करिएगा, सारे प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं चार सौ पचास प्रश्नों को। यहाँ पे जो चार सौ पचास प्रश्न है कि कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी क्या थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी क्या थी? तो इनकी जो राजधानी है ए ऑप्शन यह सही होगा, लाहौर थी। कहाँ थी दोस्तों? तो लाहौर, लाहौर थी। राइट आंसर यहाँ पे ए हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ इक्यावन प्रश्न। यहाँ पे जो चार सौ इक्यावन प्रश्न है, अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई थी? बहुत सुंदर सा ये प्रश्न है, इतिहास से रिलेटेड प्रश्न है। तो यहाँ पे बात करें जफर खान की मृत्यु हुई थी। किसकी मृत्यु हुई थी? तो जफर खान की मृत्यु हुई थी मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए। ओके, अगला प्रश्न देखिए चार सौ बावन प्रश्न, ये भी इतिहास से ही रिलेटेड प्रश्न है। चार सौ बावन, हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों का तिथि अनुसार जो है सही क्रम का संकेत करें और युद्ध स्थलों के नाम जो है नीचे अंकित दिए गए उनके सही क्रम से जो है उनको लगाएं। ओके, ये प्रश्न में बोल रहा है। तो देखें तो राइट आंसर यहाँ पे डी जो है ये सही हो रहा है। देवरा पहले होगा, इसके बाद चौसा होगा, कनौज होगा और इसके बाद सरहिंद होगा। तो राइट आंसर यहाँ पे जो डी होगा इसे आप लोग जरूर सही कर लीजिएगा। ओके, अगला देखते हैं चार सौ तिरपन नंबर प्रश्न को। यहाँ पे जो चार सौ तिरपन प्रश्न है कि निम्नलिखित में किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है। बहुत सुंदर सा ये प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पे बात करें तो राइट आंसर यहाँ पे जो होगा ए ऑप्शन, ये बिल्कुल सही होगा। B A Smith, B A Smith ने शाहजहां का उस समय जब शासन काल था तो उस समय मुगल काल को स्वर्ण युग कह रहे थे, बी ए स्मिथ कह रहे थे। तो यहाँ पे जो राइट आंसर ए जो होगा ये बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। इसके बाद देखिए चार सौ चौवन नंबर प्रश्न को, यहाँ पे चार सौ चौवन प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया था। किसने बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया था? तो वारेन हेस्टिंग्स, जरूर याद करिएगा, ऑप्शन नंबर जो सी होगा ये बिल्कुल सही होगा। वारेन हेस्टिंग्स ने द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया था। कहाँ पे भैया? तो बंगाल में समाप्त किया था। राइट आंसर यहाँ पे सी जो है ये सही हो रहा है। ओके, अगला देखिए चार सौ पचपन प्रश्न को। चार सौ पचपन प्रश्न है यहाँ पे कि रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। कहाँ से प्राप्त किया था दोस्तों? रंजीत सिंह जो था ये इसने जो है कोहिनूर हीरा कहाँ से प्राप्त किया था? तो यहाँ पे अगर बात करें, यहाँ पे सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो रहा है। यहाँ पे दोस्त मोहम्मद से प्राप्त किया था। किससे प्राप्त किया था साथियों? तो दोस्त मोहम्मद से प्राप्त किया था। राइट आंसर जो यहाँ पे सी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। ओके, अगले प्रश्न को देखते हैं चार सौ छप्पन प्रश्न को। चार सौ छप्पन प्रश्न है यहाँ पे कि लॉर्ड बेलजोली बेलजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन सा था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है दोस्तों, कौन कौन सा? तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, पेशवा बाजीराव द्वितीय था। कौन था दोस्तों? तो पेशवा बाजीराव द्वितीय था। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ सत्तावन प्रश्नों को देखिए। चार सौ सत्तावन प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी? किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी? तो राइट आंसर यहाँ पे जो डी होगा यह सही हो रहा है, नवाब सली सलीमुल्ला खान।
नवाब सलीमुल्लाह खान जो है इन्होंने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी। तो राइट आंसर यहाँ पे जो डी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ अंठावन प्रश्न। चार सौ अंठावन प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन आत्मीय सभा के संस्थापक थे? कौन जो है आत्मीय सभा के संस्थापक थे? तो यहाँ पे बात करें ए ऑप्शन सही होगा, राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय जो है आत्मीय सभा के संस्थापक माने जाते हैं। अगला प्रश्न आते हैं चार सौ उनसठ प्रश्न देखिए। चार सौ उनसठ प्रश्न है कि ब्रह्मा समाज के स्थापना वर्ष क्या था? जो ब्रह्मा समाज के स्थापना हुआ था तो उसका जो है वर्ष क्या था, यही बात जो है प्रश्न में पूछा गया है। तो अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में इस समाज की स्थापना किया गया था। राइट आंसर यहाँ पे जो ए होगा ये बिल्कुल सही होगा। अगला देखते हैं चार सौ साठ प्रश्नों को देखिए। यहाँ पे जो चार सौ साठ प्रश्न है कि कवि वाण निवासी था, जो कवि वाण थे बाण ये कहाँ के निवासी थे? तो ये भैया थानेश्वर के निवासी थे। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। कहाँ के निवासी थे? तो थानेश्वर के निवासी थे। ओके, आगे देखिए चार सौ इकसठ प्रश्न को। चार सौ इकसठ प्रश्न है कि पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया गया था। पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया गया था किसके द्वारा? तो शेरशाह ने। शेरशाह ने पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था। इतिहास से रिलेटेड जो है ये प्रश्न है। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या चार सौ बासठ। ये प्रश्न जो होंगे भूगोल से प्रश्न होंगे। चार सौ बासठ, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगता है लगभग, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में कितना दिन लगभग लगता है? तो बात करें तो तीन सौ पैंसठ दिन पच्चीस दिन, तीन सौ पैंसठ मतलब तीन सौ पैंसठ एक साल हो गया और पच्चीस दिन लगता है। कह सकते हैं एक साल पच्चीस दिन जो है यह सूर्य को परिक्रमा करने में लगता है, सूर्य को परिक्रमा करने में लगता है पृथ्वी को। ओके, चार सौ तिरसठ प्रश्नों को देखिए। चार सौ तिरसठ प्रश्न है कि सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? गर्म ग्रह कौन सा है सौरमंडल का सर्वाधिक? तो बात करें तो ऑप्शन जो बी होगा शुक्र ग्रह, ये जो है सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह माना जाता है। इसे सौंदर्य की देवी भी शुक्र ग्रह को कहा जाता है। अगला प्रश्न आते हैं चार सौ चौसठ प्रश्नों को। यहाँ पे चार सौ चौसठ प्रश्न है कि विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो बात करें तो राइट आंसर यहाँ पे बी बिल्कुल सही होगा, एंडीज जो है पर्वत पर्वत श्रृंखला जो है विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला मानी जाती है। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ पैंसठ प्रश्नों को। चार सौ पैंसठ जो यहाँ पे प्रश्न है कि विश्व का बृहत्तम डेल्टा निर्मित होता है, विश्व का बृहत्तम डेल्टा जो है निर्मित होता है कौन कौन से नदी नदियों के द्वारा? तो गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा जो है विश्व का बृहत्तम डेल्टा जो है डेल्टा का निर्माण होता है गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी से। अगला प्रश्न देखिए चार सौ छाछठ।
चार सौ छियासठ प्रश्न है कि कपास उद्योग जिन कच्चे माल पर आश्रित होते हैं उसे क्या देख, मतलब उसे क्या कहते हैं, वह क्या होता है? तो बात करें यहाँ पे तो उसे भार हास मूलक कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? तो उसे भार हास मूलक के नाम से जाना जाता है। याद करना होगा आप लोगों को कि कपास उद्योग जिन्हें कच्चे, जो कपास उद्योग है वह कच्चे माल पर आश्रित होते हैं, उन्हें भार हास मूलक के नाम से जाना जाता है। चार सौ सड़सठ प्रश्नों को देखिए, चार सौ सड़सठ प्रश्न है कि भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुआ है। भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुआ है। तो बात करें तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा, पेलोजोइक महाकल्प में। कहाँ पे निर्मित हुआ है दोस्तों? तो पेलो, पेलियोजोइक महाकल्प में। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है यह सही हो रहा है। ओके, चार सौ अड़सठ प्रश्नों को देखिए, यहाँ पे जो चार सौ अड़सठ प्रश्न है कि सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का जो तापमान होता है कितना होता है। बहुत सुंदर सा यह प्रश्न है, चार सौ अड़सठ नंबर प्रश्न कितना होता है। तो यहाँ पे बात करें तो सेल्सियस पर बात कर रहा है। देखिए यहाँ पे तो बात करें तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस जो है मानव का टेम्परेचर होता है, ठीक है। अगर फारेनहाइट की बात करें तो अंठानवे पॉइंट फोर फारेनहाइट जो है ये फारेनहाइट होता है। तो यहाँ पे यहाँ पे सैंतीस डिग्री लगभग में देखिए सी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो रहा है लगभग में, लेकिन यहाँ पे सैंतीस डिग्री जरूर आप लोग याद कीजिएगा। जो मानव शरीर का टेम्परेचर होता है वह सेल्सियस में सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। ओके, और इस ऑप्शन के अनुसार जो बात हो रहा है यहाँ पे तो सी ऑप्शन यहाँ पे जो है ये सही हो रहा है, छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री, मतलब लगभग में कह सकते हैं सैंतीस डिग्री ही हो गया। ओके, इसके बाद आते हैं चार सौ उनहत्तर प्रश्न पे। चार सौ उनहत्तर प्रश्न है कि सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो खैर आप लोग को तो ये पता होगा, बृहस्पति ग्रह जो है सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। राइट आंसर यहाँ पे जो सी है ये सही होगा। चार सौ सत्तर प्रश्नों को देखिए, चार सौ सत्तर प्रश्न है कि हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक होती है वह कौन सी गैस होती है? तो हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक होती है वह नाइट्रोजन गैस होती है। राइट आंसर यहाँ पे जो है डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, क्योंकि जो यहाँ पे बात करें तो अठहत्तर प्रतिशत जो होता है नाइट्रोजन होता है। कितना प्रतिशत नाइट्रोजन होता है दोस्तों? तो अठहत्तर प्रतिशत जो है नाइट्रोजन होता है। हमारे वायुमंडल में कितने प्रतिशत? सौ प्रतिशत गैसें होती है, उसमें बहुत सारी गैसें जो है निर्माण, मतलब बहुत सारी गैसें उसमें जो है मिली हुई है। तो राइट आंसर यहाँ पे जो डी होगा ये सही होगा। चार सौ इकहत्तर प्रश्न देखिए, कह रहा है चार सौ इकहत्तर प्रश्न, स्त्रियों की तुलना में पुरुष अधिक वर्णधाता से पीड़ित हो सकते हैं, क्यों ऐसा जो है देखने को मिलता है पुरुषों में? तो यहाँ पे अगर बात करें तो राइट आंसर यहाँ पे सी जो है ये सही हो रहा है, क्योंकि उनमें केवल एक से क्रोमोसोम होते हैं जिसकी वजह से जो है वह स्त्रियों की तुलना में अधिक वर्णधाता पीड़ित हो सकते हैं। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ बहत्तर प्रश्न। चार सौ बहत्तर यहाँ पे जो प्रश्न है कि पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना अधिक रहती है, क्यों ऐसी अधिक रहती है मरुभूमि होने की संभावना? तो राइट आंसर यहाँ पे जो सही हो रहा है दोस्तों, ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो रहा है, तेईस डिग्री अक्षांश के पास। ऐसा संभावना कहाँ पे देखने को मिलता है? तो जहाँ पे तेईस डिग्री अक्षांश के पास अगर चले जाते हैं तो वहां पर जो जो है मरुभूमि होने की संभावना प्रतीत होती है। चार सौ तिहत्तर नंबर प्रश्नों को देखिए, यहाँ पे जो चार सौ तिहत्तर प्रश्न है कि पृथ्वी की सतह से ओजोन परत की ऊंचाई कितनी है, ओजोन परत की ऊंचाई कितनी है पृथ्वी की सतह से। तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी हो रहा है ये सही हो रहा है, चार से पचास किलोमीटर जो है ये जो है पृथ्वी की सतह से ओजोन की ऊंचाई मानी जाती है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो रहा है इस प्रश्न के अनुसार और इस ऑप्शन के अनुसार। ओके, चार सौ पचहत्तर प्रश्न है कि ठंड के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी के गुटके को प्रातः काल में छुए तो लोहा का गुटका ठंडा लगता है, क्यों ऐसा लगता है? फिजिक्स का क्वेश्चन है, भौतिकी का प्रश्न है ये, तो बहुत सुंदर सा प्रश्न है। ऐसा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि दोस्तों, क्योंकि लकड़ी की तुलना में लोहा जो है उष्मा का जो है अच्छा चालक माना जाता है, जिसकी वजह से जो है लकड़ी को गुटके को प्रातःकाल में छूने पर लोहा का गुटका जो है ठंडा महसूस होता है। तो राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है ये सही हो रहा है। चार सौ छिहत्तर प्रश्न पे आते हैं। चार सौ छिहत्तर प्रश्न, चार सौ छिहत्तर प्रश्न है कि किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें, किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें, तो यहाँ पे जो ऑप्शन जो यहाँ पे सही हो रहा है बी ऑप्शन, ये बिल्कुल सही हो रहा है क्योंकि प्रोटॉन की जो संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। ओके, तो यहाँ पे उस चीज की आइसोटोप के बारे में बात किया है, तो प्रोटॉन की संख्या वही होती है लेकिन यहाँ पे जो न्यूट्रॉन की संख्या होती है वह क्या होती है, अलग होती है, भिन्न होती है। ओके, अगला प्रश्न पे आते हैं हम लोग चार सौ सतहत्तर प्रश्न पे। चार सौ सतहत्तर प्रश्न है कि मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन का क्या नाम है? मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन का नाम एलिथीन है। ए ऑप्शन जो है यहाँ पे सही होगा। क्या है दोस्तों? तो एलिथीन है। अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ अठहत्तर प्रश्न को। चार सौ अठहत्तर प्रश्न है कि पृथ्वी की सतह का वह भाग जो पानी से ढका हुआ है वह कितना भाग जो है पानी से ढका हुआ है? तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे सही है, दो तिहाई। कितना भाग होना? तो दो तिहाई जो भाग है वह पानी से ढका हुआ है। राइट आंसर यहाँ पे जो सी हो रहा है यह सही हो रहा है। चार सौ उनासी प्रश्न देखिए, चार सौ उनासी प्रश्न है कि जिस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं वह कौन से तारे के नाम से जाने जाते हैं? बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो ध्रुव तारा आपको पता है ये हमेशा उत्तर दिशा में उगता है, ये हमेशा जो है ध्रुव तारा हमेशा उत्तर दिशा में उगता है और इसे सप्तर्षि, सप्तर्षि तारा के नाम से जाना जाता है। राइट आंसर यहाँ पे जो ए हो रहा है ये सही हो रहा है। चार सौ अस्सी प्रश्न देखिए कि भारी जल वह जल होता है। भारी जल के बारे में यहाँ पे आ गया प्रश्न कि इसके बारे में बताना है। तो भारी जल वह जल होता है जो हाइड्रोजन का स्थान उसका आइसोटोप से लेता है। राइट आंसर यहाँ पे जो सी हो रहा है ये सही हो रहा है, जिसमें हाइड्रोजन का स्थान उसका आइसोटोप से ले लेता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। ओके, अगला प्रश्न आते हैं चार सौ इक्यासी प्रश्न, चार सौ इक्यासी प्रश्न है कि परमाणु नाभिक के अवयव होते हैं। परमाणु नाभिक के अवयव होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। कौन कौन होते हैं दोस्तों? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। चार सौ बयासी प्रश्नों को देखिए, चार सौ बयासी प्रश्न है कि 20 वर्ष की आयु पर मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? बहुत सुंदर सा प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पे 200 होती है। कितना होता है? तो 200 होता है। राइट आंसर यहाँ पे बी जो है ये सही होगा। चार सौ तिरासी प्रश्न है कि एच आई वी द्वारा होने वाला रोग का क्या नाम है? एच आई वी के द्वारा जो होने वाला रोग है वह है एड्स रोग है। कौन सा रोग है दोस्तों? तो एड्स रोग है, इसे जरूर याद करिएगा। एच आई वी के कारण होता है एड्स रोग। चार सौ चौरासी प्रश्न देखिए, यहाँ पे चार सौ चौरासी प्रश्न है कि 100 वाट की बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली का खर्च कितना करेगा? 100 वाट का बिजली का बल्ब है, अगर 10 घंटा जलता है तो बिजली का खर्च कितना करेगा? तो एक इकाई खर्च करेगा। तो राइट आंसर यहाँ पे जो बी होगा यह सही होगा। चार सौ पचासी प्रश्न देखिए कि यदि किसी ऐनक के लेंस का पावर जो है प्लस टू डायोप्टर है तो उसके फोकस दूरी क्या होगी? उसकी फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर होगा। ऑप्शन जो यहाँ पे सी है ये सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ छियासी प्रश्न को, निम्नलिखित में से कौन जो है एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? तो एक कंप्यूटर की भाषा जो है फास्ट, एफ ए एस टी जो है ये कंप्यूटर की भाषा नहीं है। राइट आंसर यहाँ पे जो सी होगा ये सही होगा। अगला प्रश्न देखिए चार सौ सतासी प्रश्न को, चार सौ सतासी प्रश्न है कि पानी का घनत्व अधिकतम होता है। पानी का घनत्व जो है अधिकतम होता है फोर डिग्री सेल्सियस पर। ओके, चार सौ सतासी का ऑप्शन बी जो है यह सही होगा, फोर डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है। चार सौ अट्ठासी प्रश्न है कि भू पर्पट्टी में सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व कौन सा होगा? तो ऑक्सीजन जो है सबसे ज्यादा जो है भू पर्पट्टी में पाए जाने वाला तत्व माना जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे जो ए हो रहा है यह सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ नवासी। चार सौ नवासी प्रश्न है कि विकलांगों के लिए ओलंपिक जाना जाता है। विकलांगों के लिए ओलंपिक जाना जाता है। बहुत सुंदर सा प्रश्न है। एबिलिम्पिक्स के रूप में जाना जाता है। किसके रूप में जाना जाता है? तो एबिलिम्पिक्स के रूप में जाना जाता है। राइट आंसर यहाँ पे जो डी होगा ये सही हो रहा है। चार सौ नब्बे प्रश्न देखिए, अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? तो बौद्ध सभा जो है पाटलिपुत्र में आयोजित की गई थी। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है यह सही हो रहा है। अगला देखिए चार सौ इक्यानवे प्रश्न है कि शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज्य किया था? किस वंश ने भारत पर राज्य किया था? उस, उस कौन सा वंश था? तो यहाँ पे बात करें तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही, कण्व, कण्व जो राज ये वंश था कण्व, ये भारत पर राज किया था। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ बावन। चार सौ बावन प्रश्न है, चार सौ बानवे प्रश्न, कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा? कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा? तो राइट आंसर जो है डी ऑप्शन सही होगा, कालिदास ने लिखा है। कुमार संभव किसने लिखा है दोस्तों? तो कालिदास के द्वारा लिखा गया है। ओके, अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे चार सौ तिरानवे प्रश्नों को, यहाँ पे चार सौ तिरानवे प्रश्न है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो है राजनीतिक नीतियों पर प्रकाश डाला गया है। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है ये सही हो रहा है। ओके, चार सौ चौरानवे प्रश्नों को देखते हैं कि तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ था? तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ था? तो उस वंश का जो नाम है सैयद वंश हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है ये सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं चार सौ पंचानवे, निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? तो फिरोज शाह तुगलक के जो यहाँ पे डी ऑप्शन हो रहा है, इनके दरबार में सबसे अधिक जो है गुलाम माने जाते हैं। तो चार सौ पंचानवे का डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है। चार सौ छियानवे का देखिए कि निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह ने अंग्रेजों को उनके व्यापार में मदद करने के लिए एक महत्वपूर्ण फरमान दिए थे? तो यहाँ पे जो महत्वपूर्ण फरमान दिए थे फर्रुख सियार, फर्रुख सियर ने इनको महत्वपूर्ण जो है फरमान दिए थे। बी ऑप्शन सही हो रहा है। चार सौ संतानवे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिलवाया था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो फिरोज शाह तुगलक ने बेरोजगारों को रोजगार दिलवाए थे। राइट आंसर यहाँ पे सी जो है सही हो रहा है। चार सौ अंठानवे प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है, किस उर्दू कवि ने देखा था? तो गालिब ने देखा था। राइट आंसर यहाँ पे जो सी हो रहा है ये सही हो रहा है। चार सौ निन्यानवे प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था तो कौन था? मौलवी अहमदुल्ला शाह। कौन था दोस्तों? तो मौलवी अहमदुल्ला शाह। राइट आंसर यहाँ पे जो ए होगा ये सही होगा। पाँच सौ देखिए प्रश्न को, आज हम लोग पाँच सौ प्रश्न के लिए, तो पाँच सौ प्रश्न है कि पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ करता था उस समय? तो पुर्तगाली उपनिवेश का जो हुआ था अल्मीडा हुआ करता था। राइट आंसर यहाँ पे जो सी हो रहा है यह सही हो रहा है। ओके, पाँच सौ एक नंबर प्रश्नों को देखिए। पाँच सौ एक प्रश्न जो है कि इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शी-, मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया, किसे बनाया गया था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो मोहम्मद रजा खान को बनाया गया था। राइट आंसर यहाँ पे जो ए हो रहा है यह सही हो रहा है। पाँच सौ दो नंबर प्रश्नों को देखिए। पाँच सौ दो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है? भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है। उस दीवान का नाम है पील आयोग, उस आयोग का नाम है पील आयोग। राइट आंसर यहाँ पे बी जो है यह सही होगा। पाँच सौ तीन प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित है? तो कौन सा नेता? तो अरविंद घोष जो हो जाएंगे ये कांग्रेस के गरम दल के नेता से रिलेटेड है। पाँच सौ चार प्रश्नों को देखिए। पाँच सौ चार प्रश्न है कि महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई थी? तो महावीर जैन की मृत्यु जो है पावापुरी में हुई थी। राइट आंसर यहाँ पे जो सी होगा यह सही हो रहा है।
505 प्रश्न है दोस्तों कि गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग से प्राप्त हुआ है, किस राजा के युग में प्राप्त हुआ है? तो बात करें तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, कनिष्क के। किनके किस राजा के युग में प्राप्त हुआ है? तो कनिष्क के राजा, कनिष्क के युग में जो है गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान प्राप्त हुआ है, मिला था। 506 प्रश्न देखिए कि बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया गया था जहां पे, बहुत सुंदर सा प्रश्न है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था वहां पे जो है गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुआ था महाबोधि मंदिर में, तो इसलिए वहां पे ये मंदिर को निर्माण किया गया था। 507 प्रश्न है कि एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात किस जगह के पास है? तो एशिया का सबसे बड़ा जल जलप्रपात रांची में जो है स्थित है, ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। 508 प्रश्न है कि अफ्रीका की मूलभूत जनजाति पिग्मी किस नदी घाटी में पाई जाती है? तो उस नदी घाटी का नाम है कांगो। कांगो नदी घाटी में जो है ये पिग्मी जन जो है जनजाति पाई जाती है। 509 प्रश्नों को देखिए, यहाँ पे 509 प्रश्न है कि विश्व का कौन सा देश मुलायम लकड़ी एवं लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक है, मतलब उत्पादक करता है, उत्पादन करता है और निर्यात भी करता है। सुंदर सा प्रश्न है, कनाडा उस देश का नाम है, जरूर याद करिएगा कौन सा देश है दोस्तों, तो कनाडा हो जाएगा। 510 प्रश्नों को देखिए कि शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? तो राइट आंसर ऑप्शन जो हो जाएगा ये मूंगफली जो है शुष्क भूमि के लिए सबसे अच्छी फसल मानी जाती है। 511 प्रश्न है कि पृथ्वी परिभ्रमण करती हुई प्रति मिनट करीब करीब कितनी दूरी तय कर लेती है? तो यहाँ पे सही आंसर जो होगा 28 किलोमीटर की दूरी है, ये जो है पृथ्वी कवर कर लेती है। ए ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो रहा है। 512 प्रश्नों को देखिए, 512 प्रश्न है कि विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती है? तो नवीन मोड़दार पर्वतों में पाई जाती है। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है ये सही हो रहा है। 513 प्रश्नों को देखिए, 513 प्रश्न है कि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का वन क्षेत्र जो है कितना प्रतिशत है, कितना प्रतिशत है? तो 20.7 प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है? 20.7 प्रतिशत है। 514 प्रश्न है कि भाखड़ा नंगल बांध किस नदी के ऊपर बनाया गया है? तो भाखड़ा नंगल बांध जो है सतलज नदी के ऊपर बनाया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। 515 प्रश्न देखिए कि असम जो है कुल मिलाकर कितने राज्यों और केंद्र शासित क्षेत्रों से घिरा हुआ है असम राज्य? तो सात यहाँ पे जो होगा राइट आंसर सही होगा, सात केंद्र शासित प्रदेशों से जो है घिरा हुआ ये राज्य माना जाता है। अगला प्रश्न देखिए 516 की लक्षद्वीप जो है कितने द्वीप हैं, लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? तो लक्षद्वीप में 36 द्वीप है। राइट आंसर यहाँ पे सी बिल्कुल सही होगा। 517 प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक करने वाला राज्य जो है कौन सा है? तो भारत में सर्वाधिक उत्तर प्रदेश जो है गेहूं उत्पादक करने वाला राज्य माना जाता है।
अब 518 प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा है देखने को मिलता है, तो उस राज्य का नाम हो जाएगा पश्चिम बंगाल। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है यह सही हो रहा है। 519 प्रश्नों को देखिए, 519 प्रश्न है कि भारतीय संवैधानिक का कौन सा आर्टिकल अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद राज्यपालिका द्वारा बनाए गए नियम कानून की प्राथमिकता को प्रदान करता है? कौन सा आर्टिकल? तो आर्टिकल 245 अनुच्छेद 245 जो है इस नियम कानून को जो है प्राथमिकता प्रदान करता है। अगला प्रश्न देखिए 520 प्रश्न, 520 प्रश्न है कि राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होता है। राइट आंसर यहाँ पे जो भी है यह सही हो रहा है। ओके, तो हम लोग आज की क्लास में 520 तक प्रश्न किए। आज की क्लास आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा। जितना हो सके दोस्तों आप लोग इस लेक्चर को, इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों मित्रों के पास और।